साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। साथियों आज की ये video Reet level second English से जिन्होंने पेपर दिया है उन साथियों के लिए रहने वाला है। साथियों ये जो वीडियो है स्पेशल ऑब्जेक्शन वाले प्रश्नों पर आधारित है। इस वीडियो में अपन चर्चा करने वाले हैं कौन सा प्रश्न ऐसा है जिस पे ऑब्जेक्शन लगाई जा सकती है, या कौन सा प्रश्न ऐसा है जिसको बोर्ड डिलीट कर सकता है, या दो ऑप्शन को सही मान सकता है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और जो Reet लेवल सेकेंड इंग्लिश से जिन्होंने पेपर दिया है उस साथी तक ये वीडियो ज़रूर पहुंचाइएगा। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो साथियों जो सबसे पहला जो प्रश्न है जो सुर्खियों में है, जिनका ये बोला जा रहा है कि ये आपत्ति वाला प्रश्न है, वो प्रश्न ये है कि 20वीं शताब्दी में सर्वाधिक तापमान है वो कहाँ अंकित किया गया। तो ज़्यादातर जो साथी लोग हैं उन्होंने आंसर डी किया है फलोदी, और बहुत सारे कोचिंग वाले हैं वो फलोदी से ही मान भी रहे हैं, ऑप्शन डी से ही मान रहे हैं। लेकिन जो कलाम जो कोचिंग है Sikar का, ये भी एक प्रतिष्ठित कोचिंग है, वो इसको क्या मान रहा है, इसका सही जवाब अलवर मान रहा है। तो साथियों ये हमें वेट करना होगा कि बोर्ड क्या जवाब मांगता है, अलवर यानी कि सही मानता है या फलोदी। जबकि utkarsh, G-HELP और जीत सर और बड़े-बड़े जो कोचिंग सेंटर है वो फलोदी मान रहे हैं, जबकि एक कलाम कोचिंग ऐसा है जो इसका सही जवाब क्या मान रहा है, अलवर मान रहा है। तो साथियों अब देखिए इसका उन्होंने स्पष्टीकरण भी दिया है कि 20वीं सदी के अंदर सबसे ज़्यादा तापमान जो था वो अलवर में तापमान यानी कि किया गया, और फलोदी का है उन्होंने 19वीं शताब्दी का यानी कि बताया है। तो एक प्रश्न ये है, इस पे ऑब्जेक्शन लग सकती है। अब थोड़ा आगे बढ़ते हैं, देखिए एक प्रश्न और है, राजस्थान का अधिकांश उच्चावचीय भाग औसत समुद्र तल से कितने मीटर ऊपर की श्रेणी में आता है। तो ये भी जो आंसर माना है 200 से 250, ये कलाम कोचिंग ने माना है। Sikar की प्रतिष्ठित कोचिंग है और सुर्खियों में भी बहुत ज़्यादा रहती है ये कोचिंग। उन्होंने 200 से 250 माना है, जबकि utkarsh coaching, G help coaching और बहुत सारे कोचिंग ऐसे हैं जिन्होंने इसका 250 से 300 माना है, ऑप्शन नंबर ए यानी कि माना है। जबकि कलाम कोचिंग ऐसे हैं जिनके बहुत सारे क्वेश्चन वो क्या कर रहा है यानी उनका अलग ऑप्शन मान रहा है। तो ये देखना यह होगा कि बोर्ड इसका भी क्या मानता है। अब देखते हैं, थोड़ा आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में कितने कृषि विज्ञान केंद्र हैं। राजस्थान में जो कृषि विज्ञान केंद्र की बात करें साथियों, एक्चुअल के अंदर देखें तो टोटल 47 यानी कि टोटल सैंतालीस कृषि विज्ञान के अंदर है, लेकिन ऑप्शन के अंदर सैंतालीस नहीं दिया गया है। तो जो कलाम कोचिंग है वो इस पर्सन को डिलीट मान रहा है, जबकि बाकी जितने भी कोचिंग है वो इनमें यानी कि बयालीस ऑप्शन नंबर सी क्या कर रहे हैं, सही मान रहे हैं। तो देखना ये होगा कि इसमें इस पर्सन को डिलीट किया जाता है या ऑप्शन सी को ही सही मान लिया जाता है। अगर रियल के अंदर देखें आप भी यानी कि गूगल पे या कहीं पर भी सर्च करके देख सकते हो, 47 है, तो इस पे ऑब्जेक्शन लगाई जा सकती है क्योंकि 47 क्या नहीं है, ऑप्शन में नहीं है। लेकिन ज़्यादातर जो कोचिंग है वो बयालीस उत्तर सही मान रहे हैं, जबकि कलाम जो कोचिंग है वो क्या कर रहा है, वो इसका उत्तर यानी कि डिलीट मान रहा है। तो ये जो तीन जो पर्सन आप देख सकते हो ये बहुत ही आपको यानी कि निराशाजनक हालत में ला सकते हैं अगर कलाम कोचिंग के अनुसार उत्तर मान लिए गए तो। अब आगे देखिए, इंग्लिश पेडागोजी है। इंग्लिश पेडागोजी के अंदर भी अगर बात करें साथियों तो इसमें देखिए which one of the following statement is not correct या true with regard to A L M audio lingual method के अंदर। तो इसके अंदर साथियों अपन बात करें तो कलाम जो कोचिंग है उन्होंने क्या माना है, language is not for communication. और जो G-HELP है वो भी इसका उत्तर क्या मान रहा है, ए मान रहा है, language is not for communication. जबकि utkarsh कोचिंग सेंटर की बात करें और इसके अलावा एक दूसरा कोचिंग जीत सर जो कि यानी कि एक ब्रांड नाम ब्रांड है Sikar का इंग्लिश नाम से, उन्होंने आंसर क्या माना है, language is learned contextually, option number B माना है। तो साथियों इसका भी हमें वेट करना होगा कि इसका ए उत्तर होगा या बी माना जाएगा। जबकि G-HELP है, ये भी एक प्रतिष्ठित कोचिंग है, वो इसको ए ऑप्शन मान रहा है और इसके अलावा कलाम भी ए ऑप्शन मान रहा है, जबकि मैक्स जो कि कोचिंग सेंटर है और उसके अलावा जीत सर की यानी कि बात करें, एक इंग्लिश की जानी मानी हस्ती है, वो इसका आंसर क्या मान रहे हैं, बी मान रहे हैं कि लैंग्वेज है वो कंटेक्चुअली सीखी जाती है। तो इसका भी हमें वेट करना होगा, ऑब्जेक्शन वाला क्वेश्चन है ये भी, और हमें उन टीचर से अगर बाई चांस आ जाए तो उन टीचर से हमें ज़रूर कांटेक्ट करना होगा जिन्होंने ये की जारी की है, ताकि हमें उनका प्रूफ दे सके वो। अब आगे देखिए, आगे पढ़ते हैं अपन। देखिए fill in the blank with the correct option. तो इसके अंदर देखिए, इसमें जो ऑप्शन G-HELP ने दो ऑप्शन माने हैं, बीटिंग अबाउट the bush और एक है बीटिंग अराउंड the bush.
और ज़्यादातर यानी सी आंसर मान रहे हैं, लेकिन कई कोचिंग वाले इसको डी ऑप्शन यानी इसका डबल ऑप्शन वाले यानी कि उत्तर मान रहे हैं, सी और डी मान रहे हैं, जबकि ज़्यादातर जो लोग हैं उन्होंने सी को अभी को की के अंदर सही माना है, लेकिन सी और डी दोनों ऑप्शन इसमें मान रहे हैं, एक परसेंट डिलीट मान रहे हैं जो कि कृषि विज्ञान के अंदर वाला है। तो साथियों एक क्वेश्चन और पढ़ते हैं। देखिए ये demerits of bilingual method, bilingual method है, इसके अंदर देखिए इसमें ऑप्शन माना है लर्नर्स, ये भी माना है कलाम ने माना है और उत्कर्ष ने माना है। कलाम और उत्कर्ष ने क्या माना है कि learners may not rely more on their language first, ये उत्तर सी माना है। जबकि स्टूडेंट्स अगर आपको बताना चाहूँ G-HELP जो कोचिंग है और एक और प्रतिष्ठित कोचिंग है उसका नाम मेरे ध्यान में नहीं आ रहा है, उन्होंने ऑप्शन डी सही माना है कि the teacher must be fluent in language first and language two also. तो साथियों ये ऑब्जेक्शन वाले पर्सन थे। आपका क्या आकलन कहता है, आपका क्या अनुमान कहता है कि इनमें से कौन से पर्सन ऐसे हैं जो आपत्ति वाले रियल में हो सकते हैं, और इसका अगर आपके पास रियल में कोई यानी कि प्रूफ हो तो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। और उम्मीद करते हैं आप सबका पेपर Reet का बहुत अच्छा गया होगा, और अगर अच्छा गया है तो आपको एडवांस के अंदर बधाई, और नहीं गया है तो वो और जम के मेहनत करे। और उम्मीद की जाती है कि आगे जब भी यानी कि वैकेंसी आएगी, भर्ती आएगी, उसमें आपका सिलेक्शन में आपका नाम होगा। तो आपको वीडियो कैसी लगी वीडियो ज़रूर बताइएगा और कमेंट बॉक्स के अंदर अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। ये आपत्ति वाले ऑब्जेक्शन वाले क्वेश्चन है जो मैंने आपके सामने रखे हैं, और, और भी अगर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं, और आपके कितने नंबर बन रहे हैं इंग्लिश के अंदर वो भी आप ज़रूर शेयर कीजिएगा। Thank you very much.